हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक नए Video में। आज आप थोड़ा सेटअप देख के सोच रहे होगे कि आज मैं ऐसे कैसे Video बना रहा हूँ। तो गाइस, जब मैं पूरा प्रोफेशनल वे में वीडियोस बनाता था तो लोग सोचते थे कि मैं कोई एजेंट हूँ, तो मेरे पास बहुत सारे मैसेज आते थे बिजनेस से, वीज़ा से रिलेटेड, बिजनेस वीज़ा से रिलेटेड या फिर वर्क परमिट से रिलेटेड, जिनके जवाब मेरे पास ऑनेस्टली बताऊँ तो बिल्कुल भी नहीं थे। मैं राइट पर्सन नहीं हूँ उनके जवाब देने के लिए, तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं सिंपल वे में ही वीडियोस बना के आपको दूं। तो आज हम बात करेंगे गाइज हांगकांग की Itinerary के बारे में, और वहां से हांगकांग के साथ मकाऊ भी आप कर सकते हो और तीन चार दिन इनफ है। तो मैं कैसे कैसे घुमा था और आप कैसे जा सकते हो वहाँ पे, वही चीज़ें हम इसके अंदर बताने वाले हैं। अगर आप हांगकांग के लिए प्लान कर रहे हो, हांगकांग मकाऊ के लिए प्लान कर रहे हो, तो ये Video आपके लिए है। तो बगैर देर करते जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मैंने पेपर पर लिख भी लिया है ताकि कोई चीज़ रह ना जाए। देखो, हांगकांग जाने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको वीज़ा का दिमाग में आता है। हांगकांग जाने के लिए आपको वीज़ा की जरूरत नहीं है। प्री अराइवल रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको भरना है, जिसको पार फॉर्म भी बोलते हैं हांगकांग का, जो आप भर सकते हो। गूगल पे भी लिखोगे हांगकांग, मैंने एक Video भी बना दिया जो मैं पिन कर दूंगा, आप वहाँ पे भी देख सकते हो कैसे कैसे क्या क्या डिटेल डालनी है। बाकी आप गूगल पे लिखोगे पार फॉर्म हांगकांग तो आपको पहला ही लिंक मिल जाएगा, आप इजीली भर सकते हैं। उसके बाद वहाँ पे एंट्री करने के लिए जो पार फॉर्म है उसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। वैसे मैंने प्रीवियस Video में भी बता दिया है, जो पार फॉर्म है वो छः महीने के लिए वैलिड होता है। मल्टीपल एंट्री चौदह दिन का आप लॉन्गर स्टे वहाँ पे कर सकते हो, यानी छः महीने में चौदह दिन आप दो तीन बार जाके आराम से रुक सकते हो। ओके, मल्टीपल एंट्री होता है इंडियंस के लिए। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें, मकाऊ जाने के लिए कोई वीज़ा चाहिए? नहीं, कोई वीज़ा नहीं चाहिए। इंडियन पासपोर्ट के साथ आप इजीली मकाऊ विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे वीज़ा फ्री एंट्री है आपकी। वहाँ पे कोई फॉर्म भी फिल नहीं करना है आपको, सीधा वहाँ पे पोर्ट पे एंट्री करनी है, इमिग्रेशन क्लियर करना है, आप एंटर कर सकते हैं। कोई होटल बुकिंग भी नहीं चेक करते वहाँ पे, क्योंकि मोस्टली लोगों को पता है कि यहाँ पे लोग सिर्फ एक दिन के लिए आते हैं। वैसे थर्टी डेज के लिए वहाँ पे स्टे कर सकते हो, उसके बारे में मैं बता देता हूँ। मकाऊ अगर आप जाते हो बॉर्डर पे, तो वहाँ पे जाने के बाद आप तीस दिन के लिए स्टे ले सकते हो मकाऊ के अंदर, और गैम्बलिंग करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, खाना पीना घूमना फिरना करना जो भी करना चाहते हो आप कर सकते हो वहाँ पे। ओके, और अब बात करते हैं कि इंडिया से अगर आप हांगकांग जाना चाहते हो तो कैसे जा सकते हो। देखो, इंडिया से सबसे बेस्ट वे आपको पता है फ्लाइट है, आप फ्लाइट ले सकते हो। और मोस्टली चांसेस में, केसेस में मैंने देखा है जो फ्लाइट है वो बहुत ज़्यादा ईजीली और बहुत ज़्यादा सस्ती मिल जाती हैं। कई बारी पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह हज़ार में भी रिटर्न फ्लाइट मिल जाती हैं, पर आप मान के चलो कि बीस बाईस हज़ार में आपको रिटर्न फ्लाइट मिल जाएगी हांगकांग इंडिया से, कोलकाता या फिर दिल्ली से, मुंबई से, कहीं से भी मकाऊ के लिए, हांगकांग के लिए। और हांगकांग से आप मकाऊ जा सकते हो, फेरीज से जा सकते हो आप, बसेस से, वो भी मैं आपको बता दूंगा मैं कैसे गया था और कम से कम पैसे में भी आप कैसे पहुंच सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है। तो वीज़ा सॉर्टेड है। वहाँ पे एंट्री करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है? देखो, सबसे पहली चीज़ आपके पास रिटर्न फ्लाइट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि हांगकांग का इमिग्रेशन आपसे रिटर्न फ्लाइट मांगेगा ही मांगेगा। इसके साथ आपको वहाँ पे जो शो करना है वो अपनी कंफर्म होटल बुकिंग शो करनी है, वो आपको वहाँ पे दिखानी पड़ेगी। ओके, तो आपको वो दिखाना है। अब दूसरी कई बार आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन रेज होता है कि वहाँ से हांगकांग से अगर आप चाइना जाना चाहते हैं, अगर आपके पास वीज़ा है तो क्या हमें रिटर्न फ्लाइट शो करने की ज़रूरत है? वैसे शो करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास चाइनीज़ वीज़ा है, आप उनको बोल सकते हो कि मैं हाई स्पीड ट्रेन से चाइना जाऊँगा, तो वो मान जाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा चाहते हो कि ज़्यादा कोई सवाल जवाब आप नहीं कर सकते उनके साथ, थोड़ी इंग्लिश वीक है या फिर आ, मतलब आप इतने कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो डमी टिकट कैरी कर सकते हो। डमी टिकट भी वो ईजिली मान जाते हैं, कुछ बोलते नहीं हैं। बाकी मोस्टली केसेस में कुछ खास पूछते नहीं है, सीधा एंट्री दे देते हैं। पासपोर्ट में स्टैम्प नहीं लगती, सिर्फ एक स्लिप दे देते हैं और चौदह दिन के लिए आप हांगकांग में स्टे कर सकते हो। और सेम स्लिप मिलती है मकाऊ के इमिग्रेशन पे भी, तीस दिन के लिए स्टे आप वहाँ पे कर सकते हो। तो डॉक्यूमेंट्स का सॉर्टेड हो गया, पासपोर्ट होना चाहिए आपके पास, okay, valid passport, okay, hotel booking और फ्लाइट रिटर्न टिकट, बस ये डॉक्यूमेंट्स यार आप हांगकांग विजिट कर सकते हो। दूसरा मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, जो हांगकांग है वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली सिटी है, तो आप वहाँ पे सस्ते में कैसे मैनेज कर सकते हो वो चीज़ भी मैं बता देता हूँ। अकोमोडेशन, होटल, आप होटल में कहाँ पे रुकोगे? देखो अगर आप मेरे जैसे बजट Traveler हो, बहुत ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते हो, लिमिटेड एक बजट में आप पूरा अपना ट्रैवल प्लान करना चाहते हो, तो वहाँ पे काफ़ी फेमस जगह है जिसका नाम है चोंगकिंग मेंशन। वहाँ पे आप जाके स्टे ले सकते हो, जो कि काफ़ी सस्ता ऑप्शन है और इजीली आपको अवेलेबल वहाँ पे हॉस्टल और होटल हो जाएंगे। और वहाँ पे ग्राउंड फ्लोर पे ही आपको इंडियन फूड भी बहुत सारा मिल जाएगा। और एवरेज मील की बात करूँ एज ए बजट ट्रैवल, तो ढाई सौ से तीन सौ रुपये में आप एक टाइम की मील इजीली मैनेज कर सकते हो, एक पर्सन की अच्छी खासी, ओके। यानी दो टाइम का आप छः सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये मान के चलो अगर आप बजट Traveler हो। अब अपोजिट साइड आ जाती है कि अगर आपके पास पैसा है, अगर आप रिच हैं, तो आप कहीं पे भी रुक सकते हो, आ, सस्ते और महंगे सारे तरह के होटल आपको वहाँ पे इजीली मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं सिम कार्ड की भी। जो सिम कार्ड है वो आप इजीली आठ सौ सात सौ रुपये में ले सकते हो, हज़ार रुपये में ले सकते हो। डिफरेंट वेरी करता है कि आप कितने दिन वहाँ पे स्टे कर रहे हो, तीन चार दिन रुक रहे हो तो एक वीक का आप प्लान ले सकते हो, मिनिमम मेरे ख्याल से एक वीक का ही होता है, तो सात सौ आठ सौ रुपये मिल जाएगा। इससे ज़्यादा का अगर आप ले रहे हो, दो वीक का ले रहे हो, तो हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार, वो डिपेंड करता है कि आप कितना जीबी इंटरनेट ले रहे हो, तो अकॉर्डिंगली आप देख लेना। अगर आप इंटरनेशनल रोमिंग रखते हो तो आपको कोई रिचार्ज की जरूरत नहीं है। इजीली अगर आप इंडिया का कोई वोडाफोन, जियो, किसी भी तरह का एयरटेल का सिम कार्ड यूज़ कर रहे हो तो इंटरनेशनल रोमिंग में आपका हज़ार आठ सौ रुपये में काम चल जाएगा दोनों देशों के अंदर, मकाऊ में भी और हांगकांग के अंदर भी। अब बात कर लेते हैं साथ में इंश्योरेंस। सबसे मेन क्वेश्चन आता है, बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि इंश्योरेंस की हमें रिक्वायरमेंट है। देखो वैसे कंट्री मांगती नहीं है, इमिग्रेशन ऑफिसर मांगता नहीं है आपसे इंश्योरेंस, वो अपनी सेफ्टी के लिए होता है। अब आप देख लो कि आप कितने कंसर्न हो अपनी हेल्थ को लेके और आपके पास होना चाहिए नहीं होना चाहिए। देखो मेरी ओपिनियन है कि आपके पास होना चाहिए, सात सौ, आठ सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये में मिल जाता है, कोई महंगा नहीं होता। लाख दो लाख डॉलर की कवरेज का इजीली मिल जाता है आपको, तो आपको ले लेना चाहिए, तो रिकमेंडेड है, आप ले सकते हैं। तो गाइज अब बात कर लेते हैं हांगकांग की करेंसी की। हांगकांग की और मकाऊ की जो करेंसी है वो सेम ही है। हांगकांग यानी अपने दस ग्यारह दस पॉइंट कुछ रुपये, ग्यारह मान लो, बाकी गूगल पे देख लेना, ऊपर नीचे चलता रहता है। और हांगकांग का एक डॉलर बराबर है। ओके, अब मान के चलो कि आपको सौ खर्च करने हैं तो वहाँ पे दस हांगकांग डॉलर में आपके सौ खर्च हो जाएंगे। और मकाऊ में भी आप जब जा रहे हो तो आपको करेंसी वगैरह चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी करेंसी कैरी कर सकते हो, लाइक हांगकांग डॉलर ही उधर चल जाएंगे, बस कोशिश करना कि खुले हों और वहाँ पे इजी मैनेज कर सकते हो। तो करेंसी भी कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी गेम नहीं है। और मेरे केस में मैंने करेंसी जो कैरी कर वहाँ पे चेंज करवाई थी, मेरे होटल वगैरह ऑनलाइन बुक थे। होटल मेरे ख्याल से नौ हज़ार समथिंग का था, यानी दस हज़ार मान लो मोटा मोटा, तीन रातों का। एक रात तो मैं चला ही गया था, पर तीन रातों का मेरा बुक था। ओके, और इसके अलावा फ़्लाइट का मान लो, फ़्लाइट का मेरा डिफरेंट कंट्री से होता है तो मैंने इंडिया का आपको बता दिया है। तो इंडिया से आप रिटर्न करते हो तो सोलह से बीस हज़ार रुपये में एक पर्सन का ईजिली हो जाएगा। ओके, और लक अच्छा है तो पंद्रह हज़ार में भी काम चल जाएगा। कई बार बहुत सस्ती मिल जाती हैं क्योंकि हांगकांग डायरेक्ट फ्लाइट चलती हैं, कोलकाता से मोस्टली टाइम सबसे ज़्यादा सस्ती होती है। और हाँ, ट्रांसपोर्ट की भी बात कर लेते हैं साथ में। ट्रांसपोर्ट की अगर बात करें तो वहाँ पे एक, एक ऑक्टोपस कार्ड बाय कर लेना, हर जगह चलता है। सेवन इलेवन हो, मेट्रोज हो, बसेज हो, सब जगह चलता है। और मेरे ख्याल से सौ डेढ़ सौ में मिल जाता है, पचास का डिपॉजिट रखते हैं और कुछ पैसे उसमें आ जाएंगे। एग्जैक्ट देखना तो व्लॉग देख लेना। ओके, तो ऑक्टोपस कार्ड ले लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जाते टाइम आप रिटर्न कर सकते हो, आपको जो आपका डिपॉजिट है वो वापस मिल जाएगा। काफ़ी सही है और आप अपना ट्रैवल सारा का सारा मैनेज कर सकते हो। बाकी ऐसा कोई पास वास का मुझे नहीं पता वहाँ पे है या नहीं है, बट ऑक्टोपस कार्ड से भी बहुत ज़्यादा लगते नहीं, काफ़ी ठीक ठाक ही है मेट्रो, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। पर हाँ, हर राइड का मान के चलो सौ डेढ़ सौ तो आपका लगेगा ही लगेगा, चाहे आप दो स्टॉप जा रहे हो चाहे पाँच सात स्टॉप जा रहे हो, उससे ज़्यादा जा रहे हो तो मैं भी बढ़ भी जाएगा। मतलब ऑक्टोपस कार्ड काफ़ी कन्वीनियंट है, आप यूज़ कर सकते हो। और गाइज होटल के भी प्राइसेस के बारे में थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। अगर आप चंकिंग मेंशन में रुकोगे तो आपको हज़ार पंद्रह सौ रुपये में आराम से होटल का कमरा मिल जाएगा, पर बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, बहुत बेकार होटल होते हैं। और भाई आ, कहीं पे ज़्यादा पैसा भी स्पेंड करोगे, साइज़ तो फिर भी सेम ही मिलेगा, बस थोड़ी सी सहूलियत बढ़ जाएंगी। और हॉस्टल में भी जाते हो तो हज़ार आठ सौ में पड़ेगा। अगर आप दो लोग जा रहे हो तो होटल ले लेना, सस्ता पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। देखो आपकी दोनों चीज़ कंप्लीट हो गई है, वीज़ा एंट्री कैसे लेनी है वो हो गया, रिटर्न फ्लाइट, होटल, फूड सब हो गया। अब बात कर लेते हैं कि वहाँ पे जाने के बाद आप घूमेंगे कहाँ कहाँ। तो Itinerary की हम बात कर लेते हैं। पहले मैं अपनी बता देता हूँ, फिर उसमें आपको मैं एड ऑन करके दे दूंगा कि अगर आप और भी ज़्यादा स्पेंड करना चाहते हैं तो घूमने के लिए, पैसा खर्च करने के लिए हांगकांग में बहुत कुछ है, बट आप कम पैसों में अच्छे से एक्सप्लोर करना चाहते हो तो मेरी Itinerary आप फॉलो कर सकते हो। तो गाइज अब बात कर लेते हैं Itinerary की। डे वन में मैंने क्या किया। डे वन में लैंड हुआ ग्यारह बारह बजे और वहाँ पे उतरने के बाद मैं अपने होटल गया। होटल जाने में लग जाता है, एक घंटा लग जाता है। और मैंने ये भी बताया कि आप सबसे सस्ते ऑप्शन में आप कैसे पहुँच सकते हो अपने होटल तक। मैं चौकिंग मैंशन में ही रुका था, तो वहाँ पे मैंने ए ट्वेंटी वन नंबर की बस ली थी जिसने मेरे को।
होटल के सामने उतार दिया था, उस मेंशन के सामने उतार दिया था। और मेरे ख्याल से जो मेरी कॉस्ट आई थी वो एग्जैक्ट मुझे याद नहीं कितनी आई थी, आई थिंक थर्टी सिक्स डॉलर के आसपास आई थी। मैं लिख दूंगा जो भी है और आप उसमें देख लेना। काफ़ी कम था वो, सबसे चीपेस्ट फेयर था। और मैं चालीस से पचास मिनट में पहुंच गया था अपने होटल। होटल जाने के बाद मैंने रेस्ट किया। रेस्ट करने के बाद मैं शाम को निकला था और शाम को मैंने वहाँ पे नाइट लाइफ एंजॉय करी। और विक्टोरिया हार्बर करके एक जगह है, चोंगकिंग कुछ एक है वहाँ पे, एक घड़ी सी बनी हुई है, घंटाघर टाइप ऑफ, जैसे अपना हरिद्वार में लगा हुआ है वैसा सा कुछ बना हुआ है। वहाँ पे बैठ के मैंने रात के टाइम पे सिम्फनी शो करके देखा, सिम्फनी लाइट शो देखा, सिम्फनी लाइट शो करके, जो कि काफ़ी फेमस है, वर्ल्ड फेमस है मेरे ख्याल से। और वहाँ पे लेज़र शो होता है, बिल्डिंग्स के ऊपर से लाइटें वाइटें निकलती हैं। मुझे पर्सनली इतना कुछ खास नहीं लगा, बट हाँ परफेक्ट जगह है, आप जाके टाइम स्पेंड कर सकते हो, मज़ा आता है। बिल्डिंगें चारों तरफ ऐसे जगमगाती हुई नजर आती हैं तो। और उसके बाद आप स्ट्रीट्स पे घूम सकते हो, वहाँ पे काफ़ी सारी स्ट्रीट्स हैं जहाँ पे आप घूम सकते हो, खाना पीना खा सकते हो, ट्रेडिशनल फूड खा सकते हो, हांगकांग का चाइनीज़ खा सकते हो, इंडियन भी खा सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो मेरा फर्स्ट डे ऐसे निकल गया था। नेक्स्ट डे मैंने प्लान किया था कि मैं जाऊंगा यहाँ की एक सबसे हाईएस्ट जगह है हांगकांग की, द पीक करके, वहाँ पे मैं गया था। अ, मैं गया था सबसे सस्ते ऑप्शन में, यानी पैदल और बसेस से और फेरी से। वो मेरा डेडिकेटेड ब्लॉग मैंने बनाया द पीक पे आपको कैसे जाना है, बहुत ही कम पैसों में आप एक्सप्लोर कर सकते हो। दूसरा आप एक्सप्लोर कर सकते हो वहाँ पे एक दूसरी ट्रैम वगैरह चलती हैं, अ, जिनको बोलते हैं द पीक ट्रैम, आप उनकी टिकट ले सकते हो और आप ऑब्जर्वेटरी, ऑब्जर्वेटरी डेक पे जा सकते हो, द पीक ऑब्जर्वेटरी पे जाके और ऑब्जर्वेटरी पे जाके। और मैं गया था वहाँ पे काइंड ऑफ ट्रैकिंग पे, जहाँ पे फ्री था और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, क्राउडेड नहीं था, खाली था। और वहाँ पे खड़े होके आप पूरे हांगकांग का जो आप पैसे दे के दूसरी जगह से व्यू ले सकते हो, वही सेम व्यू आप ले सकते हो जहाँ पे मैं गया था, द पीक करके। वहाँ पे एक ट्रैकिंग का एरिया था थोड़ा सा, जहाँ पे लोकल्स जाते हैं, वहाँ से मैंने देखा था। काफ़ी बढ़िया व्यू था, आई थिंक सिमिलर ही था, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं था। और आपको क्राउड भी देखने को नहीं मिलेगा और बहुत ज़्यादा आपको लाइक नेचर से भी हाँ, जुड़ने का, मिलने का मज़ा सा आएगा आपको देखने में। और भी काफ़ी दूर दूर तक आप देख सकते हो, आप वो पोर्ट वगैरह देख सकते हो, सी ब्रिज वगैरह देख सकते हो जो हांगकांग और मकाऊ को जोड़ता है, जो दुनिया का सबसे बड़ा सी ब्रिज है। वहाँ से थोड़ा मोड़ा सा दिखता है, अगर आपके पास दूरबीन वगैरह तो आप बहुत अच्छे से देख सकते हो। फेरियाँ भी देख सकते हो, जो फेरी चलती हैं हांगकांग से मकाऊ के लिए, वो भी देख सकते हो। इन शॉर्ट काफ़ी बढ़िया वाला था। अगर आपको टाइम सेविंग करनी है और आप नहीं चाहते ट्रैकिंग करना, मेहनत नहीं करना चाहते, तो आप द पीक ट्रैम वाली टिकट लेके सीधा ऑब्जर्वेटरी पे जाके आप देख सकते हो द पीक को। और अगर आप मेरे जैसे एक्सप्लोर करना चाहते हो तो मेरे वाली Itinerary फॉलो कर सकते हो, जिसका मैंने डेडिकेटेड ब्लॉग भी बना रखा है, आप वो देख सकते हो। वो देखने के बाद ऑलमोस्ट मेरे को शाम हो गई थी, क्योंकि ट्रैकिंग व्रैकिंग की मैंने घुमा फिरा उधर, और, और भी काफ़ी सारे मॉल वगैरह बने होते वो मैंने एक्सप्लोर करे। वहाँ पे एक मोनोपोली करके, मोनोपोली करके एक कैसीनो टाइप था, वो भी मैंने देखा। और वहाँ पे भी फ्री ऑब्जर्वेटरी थी काइंड ऑफ, वहाँ पे भी आप जा सकते हो, वो भी काफ़ी सही था। व्लॉग में मैंने उसके बारे में बताया। तो इस तरीके से शाम तक आते आते मेरे को फिर से रात हो गई थी, और रात को मैंने फिर से वही नाइट लाइफ एंजॉय किया, इधर उधर घूमा और काफ़ी सारी चीज़ें मैंने देखी। फिर उसके साथ साथ मेरे ख्याल से मैं वहाँ से आने के बाद एक जगह पे और गया था, एक काफ़ी फेमस एरिया है हांगकांग के अंदर जहाँ पे सबसे गरीब लोग रहते हैं, यानी एक 10 बाई 10 के कमरे में दो पोर्शन होंगे, उसी के अंदर पूरी फैमिली रहती है, मतलब काइंड ऑफ अपना धारावी, काइंड ऑफ हांगकांग का धारावी काइंड ऑफ, ओके, यानी डार्क रियलिटी, यानी वहाँ पे बहुत ज़्यादा गरीबी और बहुत ज़्यादा लाचार लोग रहते हैं, मतलब किस्मत से, मतलब हाथ पैरों से नहीं, किस्मत से। अगर आपका मन में है, आप एज ए एक्सप्लोरर जैसे मैं हूँ, मैं वहाँ के बारे में अच्छी और बुरी दोनों तरह की चीज़ें देखना चाहता हूँ। मैं सिर्फ अच्छी चीज़ें देख के अप्रिशिएट नहीं करता, मैं बुरी भी चीज़ें देखना चाहता हूँ कि वहाँ पे एग्जैक्टली बुराइयाँ भी कितनी हैं, जिससे हम किसी देश को समझ सकें। तो आप वो भी एक्सप्लोर कर सकते हो, जिसका भी मैंने डार्क साइड का करके एक ब्लॉग बनाया हुआ है, आप देख सकते हो। उसमें मैंने काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं, रिच साइड और पुअर साइड अगर आप देखना चाहते हो हांगकांग की, क्योंकि हांगकांग और मकाऊ के बारे में बोला जाता है पूरा लेविश लाइफ, बहुत अमीरों का देश बोला जाता है, पर वहीं पे एक ऐसी साइड भी है जो कि बहुत ज़्यादा डार्क है, तो वो भी मैंने कवर की थी। तो आप ये इंक्लूड कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो पैसा स्पेंड करना तो वहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, हाई रेज बिल्डिंग्स हैं, जहाँ पे आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये फीस देके एक ऑब्जर्वेटरी डेक पे जा सकते हो और वहाँ पे ड्रिंक वगैरह एंजॉय कर सकते हो, खाना पीना खा सकते हो, जिसके लिए मैं एक Itinerary लिखूंगा, उसमें सभी के नाम भी लिख दूंगा, आप इजीली वहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हो। बाकी क्लूक वगैरह पे, बुक माई लाइक बहुत सारी एप्लीकेशन है जहाँ पे देख सकते हो वहाँ पे और क्या क्या कर सकते हो। वहाँ पे एक बुद्धा का स्टैचू है काफ़ी बड़ा, काफ़ी सारी स्टेयर्स हैं, वहाँ पे जा सकते हो। एक केबल कार चलती है वहाँ पे, वो भी काफ़ी फेमस है, आप उसको भी इंजॉय कर सकते हो, जिससे पूरे सिंगापुर को आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आप अपना डे टू पूरा ख़त्म कर सकते हो उस दिन। और उसके बाद अगर हम बात करें तो डे थ्री के अंदर आप डिज्नीलैंड जा सकते हो। डिज्नीलैंड काफ़ी फेमस है, दुनिया के सबसे मोस्ट पॉपुलर डिज्नीलैंड्स में से एक डिज्नीलैंड हांगकांग के अंदर है, जिसमें अगर आप फैमिली के साथ आप जा रहे हो तो वहाँ पे टाइम स्पेंड कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है। मैंने बहुत सारे वीडियो देखे हैं, बट मैं पर्सनली राइड वगैरह में इतना इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं एक दो बारी जा चुका हूँ, तो वहाँ पे मुझे टाइम वेस्ट लगता है। आप मेरे जैसे अगर एक्सप्लोरर हो तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो, फैमिली के साथ जा रहे हो तो बेस्ट प्लेस है, आप टाइम स्पेंड कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट डे की अगर बात करें, डे थ्री की अगर हम बात करें तो मेरे डे थ्री की, ओके, तो मैं चला गया था मकाऊ। मकाऊ मैं गया था बस से, आप फेरी से भी जा सकते हो और हेलीकॉप्टर से भी जा सकते हो, बहुत सारा पैसा है तो <laughs> तो बीस तीस मिनट की राइड होती है हेलीकॉप्टर में, अठारह बीस हज़ार रुपये की हेलीकॉप्टर राइड होती है। और दूसरा ऑप्शन है फेरी, फेरी में आप जा सकते हो, एक साइड आपकी पंद्रह सोलह सौ रुपये में पड़ेगी पर पर्सन, और दो दोनों साइड आपका वही लगभग बत्तीस तैंतीस सौ रुपये में पड़ेगा। और फेरी से बहुत ईजी रहता है, आपको ज़्यादा इधर उधर नहीं घूमना होता, सीधा आप बस पकड़ो, फेरी टर्मिनल पे जाओ और पहुंच जाओ। मैं गया था बस में क्योंकि मुझे सस्ते से सस्ता ऑप्शन ढूंढना था, और मेरे लगे थे पैंसठ हांगकांग डॉलर, साढ़े छः सौ रुपये, और बस में लगे होंगे मेरे ख्याल से चालीस डॉलर में चार सौ रुपये। मेरा आना जाना इसके अंदर हो गया था मेरे ख्याल से, नहीं पैंसठ एक साइड का था, सत्तर आने का था, रात हो गई थी। हाँ, तो मतलब फेरी से तो कम ही था, फेरी के तो आधे में ही हो गया था।
तो आप बस से एक्सप्लोर करना चाहते हो और दुनिया का सबसे लंबा ब्रिज देखना चाहते हो जो कि पानी के अंदर है, वर्ल्ड लॉन्गेस्ट ब्रिज जो कि समुंदर के अंदर है, दोनों साइड आपको सिर्फ पानी ही पानी दिखेगा और बहुत लंबा ब्रिज है वो, अगर आप देखना चाहते हो तो मेरे वाले Itinerary फॉलो कर सकते हो और बस से जा सकते हो, पैसा भी बचेगा और कुछ नया देखने को मिलेगा। फेरी से इतना कुछ खास पता नहीं चलेगा, एक घंटे में पहुंचा देगी। बस भी ऑलमोस्ट इतना ही टाइम लेती है, बट वहाँ पे जो ब्रिज देखने को मिलता है वो थोड़ा सा अच्छा लगता है कि हाँ आप दुनिया के एक ऐसी जगह पे हो जो कि रेयर्स रेयर्स में आती है। तो वहाँ पे पहुँचने के बाद मैं सीधा मकाऊ पे गया। मकाऊ जाने के बाद इमिग्रेशन ऑफिसर ने कुछ नहीं पूछा, आ, सिंपल सा मेरे से पासपोर्ट लिया और ठप्पा मतलब वो स्लिप से निकाल के दे दी और बोला कि जाओ ओके एंजॉय करो। और उस स्लिप मिलने के बाद आप तीस दिन के लिए वैलिड होता है, तो आप मकाऊ में तीस दिन रह सकते हो और कोई वीज़ा या फिर कोई भी फार्म वगैरह भरने की ज़रूरत नहीं है। मकाऊ से सीधा आप एग्जिट ले सकते हो। ओके, बट दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना, आप अपना पार प्रिंट की फॉर्म में कैरी करना और आते टाइम और जाते टाइम वो दोनों टाइम आपको ज़रूरत पड़ेगी उसकी। कभी ये सोचो कि चलो कोई नहीं जाते हैं, पूरा वही प्रोसेस फॉलो होगा जो आप एक नए देश में एंटर करते हो तब होता है, यानी आपका प्रॉपर इमिग्रेशन होगा मकाऊ में, मकाऊ से जब आप वापस हांगकांग में आओगे। ओके, तो मैं हांगकांग से मकाऊ पहुंच गया था और मेरे ख्याल से मुझे दस ग्यारह बज गए थे पहुंचते पहुंचते। तो मैंने फिर वहाँ से एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया। मैं वहाँ से बस ली, मैं जैसे अब मैंने आपको बताया मैं बजट Traveler हूँ, तो मैंने वहाँ की जो पब्लिक बस थी वो ली और उससे मैं पहुँच गया सेंट पाउल कैथेड्रल, जो कि काफ़ी फेमस है मकाऊ का, जहाँ पे उन्होंने प्रिजर्व कर रखी है एक दीवार सी, यानी सिर्फ फ्रंट फ्रंट है वहाँ पे, पीछे कुछ नहीं है। देखने में काफ़ी सही लगता है। उसका भी मैंने डेडिकेटेड ब्लॉग डाला है, आप देख सकते हो। अगर आप कैसे जाना है वो भी मैंने उसके अंदर बताया हुआ, कितने पैसे लगते हैं सब बताया हुआ है। तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। और वो काफ़ी बढ़िया स्पेस था और वो बहुत ज़्यादा पुराना था और इन्होंने प्रिजर्व करके रखा था। काफ़ी पॉपुलर है, बहुत सारी भीड़ होती है वहाँ पे, आप जाके देख सकते हो। काफ़ी सारे अवशेष पड़े हुए हैं आज भी वहाँ पे जो उन्होंने प्रिजर्व कर रखे। उसके बाद मैं वहाँ से निकल गया था एक रॉक पे, एक किला पे। उसके साथ में एक किला काइंड ऑफ था पुराने टाइप का, बहुत सारी कैनन वैनन लगी हुई थी। और मकाऊ म्यूजियम भी है उधर, अगर आपका म्यूजियम वगैरह में इंटरेस्ट होता है म्यूजियम देख सकते हो। अदरवाइज वहाँ पे फ्री में इधर उधर घूम के ऊपर से पेनोरमिक व्यू लेके मकाऊ का फ्री में वापस आ सकते हो। और उसके बाद मैं निकल गया था दो से तीन बजे के आसपास जो कैसीनो वगैरह थे वहाँ पे। कैसीनोज़ के अंदर वीडियो बनाना वैसे अलाउड नहीं होता है, बट हाँ पर्सनली आपको मज़ा आएगा। अगर आप गैम्बलिंग करते हो तो, तो शायद आपको मज़ा आएगा। मैं करता नहीं हूँ, मैंने कोई पैसा स्पेंड नहीं किया क्योंकि मुझे पता था मैं हार जाऊँगा और मैं खेलना भी नहीं चाह रहा था। पर आप अगर गैम्बलिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो खेल सकते हो, ट्राई कर सकते हो, लक वगैरह आजमा सकते हो। और आप मेरे जैसे हो तो फ्री का फूड एंजॉय कर सकते हो। हर कसिनो में आपको बहुत सारी चीज़ें खाने को मिल जाएंगी, दूध मिल जाएगा, लाइम वाटर मिल जाएगा, ऑरेंज जूस मिल जाएगा, कीवी का जूस मिल जाएगा, खाने के लिए केक मिल जाएंगे, पेस्ट्री मिल जाएंगे, कितनी भी खा सकते हो, अनलिमिटेड खा सकते हो, चाय मिल जाएगी, पानी मिल जाएगा। तो अगर आप मकाऊ जा रहे हो तो होटल में मत खर्च करना अगर आप बजट Traveler हो। अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हो तो भी, भी खा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। वैसे बच्चों की एंट्री अलाउड नहीं है, मैं बता देता हूँ कैसीनो के अंदर, तो वहाँ पे जाओ तो आप देख लेना, एक एक करके चले जाना, बच्चा पहले वाइफ को दे देना, फिर आप घूम के आ जाना, ऐसा आप कर सकते हो।
तो कैसीनो वहाँ पे बहुत सारे थे, मैं गया था दो तीन के अंदर ही, जिनके मैं नाम बता देता हूँ। एक तो मैं स्टार स्टार वॉर, पता नहीं स्टार वॉर था, पता नहीं क्या था, स्टार था, ब्लॉग देख लेना, मैंने प्रॉपर बताया। और सबसे बढ़िया जो मुझे लगा था वो लगा था गैलेक्सी, जो कि बहुत बड़ा था। उसके बाद पर्शियन, पर्शिया, पर्शियन और पेरिशियन, पेरिशियन और पर्शियन दो थे वहाँ पे, मैं दोनों में गया था। और वहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग बिल्डिंग भी बनी हुई हैं, बहुत सारे लाइक पूरा आपको ऐसी फीलिंग आएगी कि आप यूरोप में आ गए। थोड़ा सा साइड में जाओगे यूके का इंफ्रा देखने को मिलेगा आपको, यूनाइटेड किंगडम का, लंदन का खासकर, वहाँ पे पूरा पूरा लंदन की थीम बना रखी है, काफ़ी बढ़िया लग रहा था वो देखने में। तो आप वहाँ पे भी जा सकते हो और इस तरीके से आपका पूरा दिन ही निकल जाएगा। अगर आप मेरे जैसे से डे ट्रिप करना चाहते हो तो आपको होटल बुक कराने की ज़रूरत नहीं है, आप शाम को ही पूरी रात बस चलती हैं, रात के टाइम पे ही आप बस लेके वापस आ सकते हो और मकाऊ से हांगकांग वापस एंटर कर सकते हो। तो मैंने सेम यही किया था क्योंकि एक दिन इनफ था, क्योंकि मैं गैम्बलिंग नहीं करता, मैं दारू नहीं पीता, मैं शराब नहीं पीता, तो मेरा वहाँ पे रहना ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट नहीं लगा मुझे। तो मैंने देखा, पूरा एक्सप्लोर किया कहीं वहाँ पे। हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट पे भी पैसा मत खर्च करना, मोस्टली जगह पे फ्री बस शटल्स चलती हैं एक कसिनो से दूसरे कसिनो। व्लॉग में मैंने अच्छे से बताया है, तो free transportation, free food Macau में हो जाएगा आपका और शॉर्टेड आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। मैंने भी मकाऊ में कुछ खास खर्च नहीं किया था क्योंकि फ्री में सब सारी चीज़ें मिल रही थी, तो यूटिलाइज़ की जाए। तो व्लॉग देख लेना, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कैसे कर सकते हो। फैमिली के साथ भी जा रहे हो तो भी आप उनमें ट्रैवल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप चार लोगों से दस लोग हो, कुछ नहीं पूछेंगे, ऐसी ही चलती रहती हैं, बैठो चले जाओ, बैठे चलो, काइंड ऑफ फ्री मेट्रो हो गया। तो मकाऊ का मेरा ऐसे निकल गया था सारा दिन। और मोस्टली लोग वहाँ पे नाइट लाइफ ही देखने जाते हैं क्योंकि मकाऊ के बारे में बोला जाता है the Las Vegas of Asia China, क्योंकि वहाँ पे अगर आप गूगल भी करोगे वर्ल्ड बिगेस्ट गैम्बलिंग हब या फिर गैम्बलिंग कैपिटल, तो मकाऊ ही निकल के आएगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिवेन्यू, चाइनीज़ पीपल्स के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, चाइना के बिलेनियर मिलेनियर वहाँ पे आके बहुत ज़्यादा पैसा उड़ाते हैं और आपको लाखों की संख्या में लोग गेमिंग गेम खेलते हुए पैसा जीतते हारते हुए कैसीनोज में दिख जाएंगे। काफ़ी सही एक्सपीरियंस था। मैं फर्स्ट टाइम किसी कैसीनो में गया था तो मुझे काफ़ी डिफरेंट लगा, तो आप भी इंजॉय कर सकते हैं। तो ये हो गया मकाऊ का। और फोर्थ डे आप दोबारा से अपने हांगकांग आ सकते हो। हांगकांग से फिर अब आप कहाँ जाना चाहते हो वो प्लान कर सकते हो। मेरे केस में मैं चला गया था चाइना। चाइना में गया था हाई स्पीड ट्रेन से, जिसे हम बुलेट ट्रेन भी बोलते हैं, बुलेट ट्रेन से मैं चला गया था चाइना। आपके केस में आप इंडिया वापस आ सकते हो और इस तरीके से आप अपना दो से तीन दिन का ट्रिप प्लान कर सकते हो। फैमिली के साथ हो और भी घूमना चाहते हो तो बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ घूमने के लिए। मैं Itinerary में बहुत सारी प्लेसेस के नाम लिख दूंगा, आप वो विजिट कर सकते हो, देख लेना। उनके टिकट्स भी लिख दूंगा मैं, ओके। तो हाँ, थोड़े टाइम के बाद आएंगी, पर आएंगी, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से आप अपना टूर वाइंड अप कर सकते हैं। मेरे केस में मैं जैसे चाइना चला गया था, अभी अपकमिंग जो सीरीज़ स्टार्ट होगी यूट्यूब पे इस वीडियो के बाद वो चाइना की होगी। अगर हांगकांग के बारे में देखना है, हांगकांग के बारे में समझना है तो मैंने डिटेल वीडियो बना रखे हैं ऑलरेडी, प्लेलिस्ट इधर आ रहा होगा तो आप देख लेना और प्लेलिस्ट में जाके पूरे वीडियोस वगैरह देख सकते हो। तो गाइज़ इस तरीके से हमारी ये Itinerary होती है वाइंड अप। और अपकमिंग जो वीडियोस आएंगे वो चाइना की सीरीज आएंगी। चाइना में बहुत ज़्यादा मज़ा किया मैंने, बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड था, मैंने सोचा नहीं था कि चाइना में मैं इतना मज़ा करूँगा, बट मुझे सच में मज़ा आएगा इस। अगर आप चाइना की सीरीज़ देखना चाहते हैं तो कल से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी इस वीडियो के बाद, तो आप देख सकते हैं। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ लेना, पर्सनली किसी को कुछ पूछना है तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना, डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर आप वीडियो को देख जाते हो और सब्सक्राइब नहीं करते तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और होप आपको जो मैंने बातें बताई हैं वो समझ आएंगी। फिर भी कोई डाउट क्वेश्चन रहता तो बिंदास पूछना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।